नमस्कार में प्रियर अंजन और आज की इस एपिसोड में साउथ इंडियन बेंक के स्टॉक को डिस्कस करेंगे ये स्टॉक अगर पिछले एक साल से देखेंगे तो पिछले लगवग वन यर का मैं ट्रेंट दिखाऊं तो आपको कंसोलेट निगेटी भी दिखेगा एक रैल करके तो आगे बरें से पहले प्रीमियम टेलिग्राम जरूर जोइन करें डिस्क्रिप्सन के लिंक से एकांट ओपेंड करें वीडियो पसंद आये तो दोस्तों में सियर करेंगे ये गांधी जी को मैं डिसलाइक या लाइक नहीं करता ये गलती से हुआ है तो इसको बहुत 8.6% बरा है कासा रेशियो 18 basis points गीरे हैं जिसको मुझे लगता है कासा रेशियो maintenance कुल्य करके ही जो है HDFC bank काफी जो लोन्स है उसको बेच रहा है और कासा की जो deposit रही है वो भरते वे दिखी है तो overall better improvement दिखा है total numbers में वो चाहे deposit हो, gross हो, कासा हो काफी ठीक ठाक नंबर दिखा है लेकिन recent की delivery तो ठीक ठाक है ही बट trend missing है और इस missing trend में global भी कुछ बहुत stable या बरहिया नहीं दिख रहा है last trading session में हमारा गेफ निप्टी लगबग लगबग 90 0.90% यानि 1% के आसपास के downtrend पे closing रही है South Indian bank के volume को देखेंगे तो काफी nominal volume रहा है इस समय देखेंगे तो volume जो वही है 25,000 के अंडर ही volume trade करते दिख रहा है लेकिन ये तो वह नहीं दिख रहा है ये तो South West मैं बोला यार इतना कम कैसे South Indian bank का हो सकता है कि 25,000-50,000 भी volume नहीं हो लगबग एक करोर तो होना चाहिए 85,000,000 का volume दिख रहा है अगर recent के volume देखेंगे तो in between वन करोर के आसपास का है एक बार technical देखेंगे तो daily time frame पर क्या है इसने high तो बनाया 36 का नीचे से one sided trend लेकिन उसके बाद का जो channel बना वो lower low lower high बना है अगर मैं weekly time time frame पर भी दिखा हूं तो यहां देखोगे चलो पहले monthly देखते हैं monthly time frame पर देखो क्या दिख रहा है monthly time frame पर यह दिख रहा है कि से stock में जो top का level है यानि 32 के उपर यह पहली और दूसरी बार अब यहां से continuous breakdown है इसका जो major support होना चाहिए वो लगबग लगबग 23 और 18 या फिर आप वही 16 और 23 के बीच का है आसपास का यह support होना चाहिए 16 से लेकर के 24 का और उपर अगर इस stock को जाना है तो लगबग लगबग 28 के उपर ही long करेंगे या इस zone में वही लेंगे जो long term investor है momentum बिल्कुल missing है average out या fresh buying करने से थोड़ा